प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी ने इंडिया गठ बंदन पर चुटकी लेते हुए दावा किया कि 4 जून के बाद इंडिया गठ बंदन ताश के पत्तों की तरब बिखर जायेगा अखिलेश और राहूल पर तंज कसते हुए पियम मोदी ने कहा 4 जून के बाद शेजादे गर्मियों की छुटी पर खटकट विदेश चले जाएंगे नमस्कार मैं हूं रिया और आप देख रहे हैं न्यूस्टूडे राष्टी है पदान मंतरी नरेंडर मोदी ने कहा लोकसबा चुनावों के बाद इंडिया गट बंदन बिखर जाएगा और कॉंगरेस नेतर राहूल गांदी तता समाजवादी पार्टी के परमुक अखिलेश यादव गर्मियों की छुटी पर खटकट विदेश चले जाएंगे विपक्षपर तंज कसते हुए पदान मंतरी ने दावा किया कि 4 जून के बाद इंडिया गट बंदन खटाखर तूट कर बिखर जाएगा पीम मोदी ने पूर्वी उत्रपरदेश के चार जिलों में अलग अलग रैलियों को संबोधित करते हुए ये भी कहा कि इस चुनाव में देश के सामने दो मॉडल है एक तरफ अनडिय का संतुष्टी करन मॉडल है और दूसरी तरफ सपा कॉंग्रेस का तुष्टी करन मॉडल है विपक्षपर तंज कसते हुए मोदी ने ये भी दावा किया कि 4 जून के बाद मोदी सरकार बनेगी ही बनेगी लेकिन 4 जून के बाद इंडिया गठ बंडन खटा खट तूट कर बिखर जाएगा कोंग्रेस ने पिछले तीन चार दिन से बड़ी माथा पच्ची की और उन्होंने आदेश दिया कि कुछ भी करो आकास पाता लेद कर दो लेकिन कॉंग्रेस को कम से कम पचास सीटे मिल जाए इसके लिए अब वो हाथ पैर इदर उदर मार रहे हैं और इसके लिए भानू मती के कुनबे में हवा भरने की कोशिज हो रही है लेकिन जिस इंडी गड़बंधन की गाड़ी का टायर पहले दिन से पंचर हो वो कितना आगे जाएगी एक न एक दिन उसका भट्ता बैठनाई था और वो बैठ गया आपको पता है हालत क्या हो गई है आप आप द्वज नीचे करिए कि पीछे किसी को दिखता नहीं है आप इसको हिलाना बंद नीचे रख दीजिए जरा सिक्रिटी के लोग उसको नीचे ले लीजिए को मुझे भी डिस्टप करेगा ले लीजिए उनके हाथ पर से लेकर के आगे पीछे यहां लगा दीजिए जाबाद बड़े समझदार लोग है पीछे लोगों को दिखता नहीं था बड़े सम्मान के साथ बाहर ले जाना साथियों पंजेव और साइकल के सपने तूट गए खटा खट खटा खट अब चार जुन के बाद की प्लानिंग हो रही है कि हार का ठिकरा हार का ठिकरा किस पर फोड़ा या खटा खट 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 और मुझे तो कोई बता रहा था कि विदेश यात्रा का टिकेट भी बूक हो गया है खटा खट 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 ऐसे ही किसी ने विश्य के साथ आप से फिर होगी मुलाकात और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपा न्यूस्टूडे राश्ट्री को यूटूब पे सब्सक्राइब करें इसी के साथ हमें दीजे अनुमती और आप बने रहें न्यूस्टूडे राश्ट्री के साथ धन्यवाद